बारत और आस्ट्रिलिया की बीच चल रही टैसे इसका चौथा और आखरी मैच एमराबाद में खेला चा रहा है मैच नरेंजर सिंग मोदी इस्टेडियम में हो रहा है खास बात यह है कि इस मैच को देखने प्रधान मंतरी मोदी और आस्ट्रिलियाई पीम एंथिनी अलबनीज भी पहुंचे तो उनों को लैप ओफ ओनर भी दिया गया जिस पर कॉंग्रेस भाजपा में पलटवार भी देखने को मिला आपको बता दे कॉंग्रेस नेता जैराम रमेश ने प्यम मोदी के एमदाबाद के नरेंदर मोदी स्टेडियम में जाने पर तंजग कसा है उनोंने कहा कि अपने द्वारा बनाएगे अपने ही नाम वाले स्टेडियम में लैप ओफ ओनर लेना किसी आत्म मुख दिव्यक्ति को ही अच्छा लगता है उनोंने कहा कि ये आत्म जुनून की उचाई है भाजपा ने भी कॉंग्रेस पर पलटवार किया भाजपा के आईटी सेल परमुक अमीत मालविया ने कहा कि ये असल में किर्केटड डिप्लोमेसी है जो पीम मोधी कर रहे हैं उनोंने कहा कि ये वास्ताब में आगे काम करता दिखेगा बता दे कि भारत औसले की बीच दोस्ती को 75 साल पूरे होने पर दोनों देशों के बीच हो रहे इस मैच को यादकार छण के रूप में देखा जा रहा है इस अफसर पर पीम मोधी और औसले पीम एंथनी अलबनीज एक अलग डिजाइन की गई गॉल्फ कार पर पूरे मैदान में भूमे और उन्हें लैप आफ ओनर भी दिया गया बता दे कि इस कार पर एक होर्डिंग भी लगा था जिस पर लिखा था 75 years of friendship through cricket